नमस्कार दोस्तों, सिग्मा क्लास में आपका स्वागत है। आज हम सोनारगढ़ के किले के बारे में महत्वपूर्ण बातें जानेंगे। मैं सोनारगढ़ का किला बोल रहा हूँ। आज मैं आपको अपने बारे में रहस्यमयी बातें बताऊंगा। मेरा निर्माण 12 जुलाई 1155 ईस्वी में त्रिकूट पहाड़ी या गोरहरा पहाड़ी पर जैसल देव भाटी ने प्रारंभ करवाया था तथा पूर्ण ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में सालिवाहन द्वितीय ने करवाया था। मुझे स्वर्णगिरी, भाटी भड़ की वाड़, पश्चिमी सीमा का प्रैरी, रेगिस्तान का गुलाब, rajasthan का अंडमान, त्रिकूटगढ़, जैसानगढ़ तथा गलियों का दुर्ग भी कहते हैं। मेरा निर्माण ईसाल ऋषि की सलाह पर किया गया था। मुझ में दोहरा परकोटा और मेरी आकृति घाघरेनुमा होने के कारण मुझे कमरकोट कहते हैं। मुझ में प्रवेश अक्षय पोल से होता है। गढ़ दिल्ली, गढ़ आगरो, अधगढ़ बीकानेर, भलो चेनायो भाटियो सिरेटू जैसलमेर। ये कहावत मेरे लिए प्रसिद्ध है। अबुल फजल ने मेरे बारे में कहा, घोड़ा किजे काठ का, पग किजे पाषाण, अख्तर कीजे लोहे का, तब पहुँचे जैसान। दूर से देखने पर मैं ऐसे लगता हूँ जैसे जहाज ने रेगिस्तान में लंगर डाल रखा है। दूर से देखने पर मैं अंगड़ाई लेते हुए शेर के समान दिखाई देता हूँ। मेरे निर्माण में चूने का प्रयोग नहीं हुआ है, बल्कि जिप्सम का हुआ है। मेरी छत लकड़ी से बनी है। मुझ में सर्वाधिक निन्यानवे बुर्ज स्थित हैं। मुझ में लक्ष्मीनाथ मंदिर है, जिसका प्रवेश द्वार चांदी का बना है। लक्ष्मीनाथ जी की मूर्ति मेड़ता से लाई गई। बादल विलास महल में ताजिया टॉवर स्थित हैं। गजविलास महल, जवाहर विलास महल, हरराज महल मुझ में स्थित हैं। मुझ में ताड़पत्रों पर हस्तलिखित ग्रंथों का जैन भद्र सूरी नामक पुस्तकालय है, जो भूमिगत है। दो हज़ार नौ में मुझ पर पाँच रुपये की डाक टिकट जारी की गई थी। दो हज़ार तेरह में मुझे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। मुझ में ढाई साके हुए थे। प्रथम साका दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने मूलराज भाटी पर आक्रमण किया। गोपीनाथ शर्मा के अनुसार यह साका तेरह सौ बारह ईस्वी को हुआ था। दूसरा साका तेरह सौ सत्तर से तेरह सौ इकहत्तर ईस्वी में दिल्ली शासक फिरोज तुगलक ने जैसलमेर शासक राव दूदा पर आक्रमण किया। तीसरा अर्ध साका, ये साका पंद्रह सौ पचास ईस्वी को हुआ। इस साके में कंधार के अमीर अली ने जैसलमेर शासक लूनकरण के साथ धोखा कर दुर्ग की महिलाओं को बंदी बना लिया, जिससे महिलाएं जौहर नहीं कर पाई।